स्रीकिष्णा रक्षवंदन का तेवहार भाई बहन के अटूट प्रेम का प्रतीक है बहन अपने भाई की कलाई पर धागा बानती है और भगवान से लंबी उम्र की कामना बहन करती है यह रक्षवंदन का तेवहार सरावण माय की पूर्मा कुमनाया जाता है यह दूसरा वर था तो भद्रा भी सनेद्यों की तरह क्रोधी है इसलिए ब्रह्मा जी ने जो गेरह करण है गेरह करण में से साथ में करण विष्टी करण में भद्रा को इस्थान दिया था तो माननेता ऐसी है सूप नखा ने अपने भाई रावन को असुब भद्रा में धागा वांदा था इसलिए उसके जीवन में ऐसे घटना है घटी बेहन सुव समय में सुव घडी में सुव योग में भाई की कलाई परधागा वांदे जिससे भाई के जीवन में आने वाली समस्त वाध हैं सभी संकट दूर हो जाते हैं तो इस समय जो पूर्माति थी है वो 30 अगस्त के सुवे 10 बजे से प्रारम हो करके 31 अगस्त सुवे 7.30 बजे तक रहेगी इसी समय भद्रा भी रहेगी भद्रा 30 अगस्त के रात्री 8 बच के 50 मिनट तक रहेगी इसलिए इस समय हम लोग रक्षा वन्दन परव नहीं मनावे आठ बच कर 50 मिनट के बाद या 9 वजे से सुवगड़ी अमर्त चोगड़िया में रक्षा वन्दन का परव हम लोग बड़े प्रेम से मनावे इसमें किसी प्रकार का हम लोगों को संसय नहीं पालना चाहिए रक्षा वन्दन का तिवहर सनातन धर्म का बहुत बड़ा तिवहर है तो हम लोग बड़े प्रेम से सबसंसर को छोड़ करके 30 अगस्त के रात्री आठ बच के 50 मिनट के बाद में अमरित चोगडिया में साड़े दस बजे तक या जिनके यहां रात्री में राखी नहीं बांदी जाती वो 31 अगस्त के सुवे साड़े साथ बजे के पहले भी रक्ष वंदन में बेहन जब भी राखी खरीदने के लिए बाजार जाए तो उसमें कुछ सावधानिया रखें वह धागा वह राखी काली काला धागा नहीं होना चाहिए उसमें जब बेहन भाई को राखी बांदे तो भाई का मुख पूर्वी की तरफ हो असुब चिन्न उस पर ना हो जिससे हम लोग जो दिन चरिया के काम करते हैं उसमें किसी प्रकार का भगवान का अपमान नहीं हो सके ऐसे सुब इस थमय पे हम लोग रक्षबंधन मनावें हमारी सब को बहुत बहुत सुब कामना है भगवान जी सब के जीवन पर दया करें